नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
विदेश मंत्री एस जयशंकर ने विदेश नीति पर सवाल उठाने को लेकर राहुल गांधी को नसीहत दी है। जयशंकर ने रविवार को कहा, मैं राहुल गांधी से चीन पर क्लास लेना चाहता था, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि वो खुद चीनी राजदूत से चीन पर क्लास ले रहे थे। जयशंकर ने आगे कहा, दुर्भाग्य की बात है कि विदेश नीति अखाड़ा बन गई है। मुझे पता है कि राजनीति में सब कुछ राजनीतिक है, लेकिन कुछ मुद्दों पर हमें ऐसा व्यवहार करना चाहिए जिससे विदेशों में भारत की स्थिति कमजोर न हो। कर्नाटक में एक कार्यक्रम में जब जयशंकर से पूछा गया कि राहुल गांधी कहते हैं कि आप चीन से खतरे को नहीं समझते, इस पर आप क्या कहेंगे? इस पर जयशंकर ने कहा कि पहले मैं चाहता था कि चीन के मुद्दे पर राहुल गांधी से क्लास लूं, लेकिन बाद में पता चला कि राहुल गांधी चीन पर चीनी राजदूत से क्लास ले रहे थे। इसके बाद मैंने खुद से पूछा कि क्या मैं मुख्य सोर्स पर जा सकता हूं और उनसे बात कर सकता हूं। जयशंकर ने कहा कि दुर्भाग्य से विदेश नीति अखाड़ा बन गई है। मैं भी नेता हूं और मुझे पता है कि राजनीति में सब कुछ राजनीतिक है, लेकिन कुछ मुद्दों पर हमें जिम्मेदारी से व्यवहार करना चाहिए जिससे विदेशों में हमारी स्थिति कमजोर न हो। चीन ने भारत की जमीन पर कब्जा किया, इस सवाल के जवाब में जयशंकर ने कहा, पैंगोंग में चीन की ओर से पुल बनाने के मुद्दे पर भी गलत जानकारी फैलाई गई है। उन्होंने बताया कि चीनी पहले उन्नीस सौ उनसठ में आए थे, उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में इस क्षेत्र पर कब्जा कर लिया, लेकिन इसे ऐसे अलग तरीके से पेश किया गया। कुछ आदर्श गांवों के मामले में भी ऐसा ही हुआ। ये गांव उन क्षेत्रों में बनाए गए थे जिन्हें हम बासठ में या बासठ से पहले ही खो दिया था। विदेश मंत्री ने कहा कि उन्नीस सौ बासठ में जो हुआ वो किसकी गलती है, मैंने कभी इस बारे में बात नहीं की। ये हमारी सामूहिक विफलता थी। इसे राजनीतिक रंग देना जरूरी नहीं समझता। इन मुद्दों पर वास्तव में दोनों देशों को बातचीत करने की जरूरत है। राहुल गांधी ने चीन के मुद्दे पर अक्सर सरकार पर सवाल उठाते हुए भारत जोड़ो यात्रा के दौरान उन्होंने विदेश मंत्री एस जयशंकर को चीन के मुद्दे पर अपनी सोच और समझ बड़ी करने की सलाह दी थी। कांग्रेस नेता ने कहा था कि चीन की तैयारी युद्ध की है, सरकार इस मामले को नजरअंदाज कर रही है और इससे संबंधित जानकारी को छुपाने की कोशिश कर रही है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।